अल्राइट तो हाई गाईज वाट्स अवरीबड़ी माई नेम इस केतन कांकरिया और इनकेश इफ यूर नुट मैं चानल मेक शूर था रेट सब्सक्रेब बटन और प्रेस्ट बेल आइगन तो नेवर मिस अनाद अपडेट तो आज हम कुछ अलग करने वाले है आज हम दोगे कि यह स्पीकर 1000 के प्राइस ब्रैकेट में वन अफ दे बेस्ट स्पीकर है या नहीं इसका जो मर्प है वह है मीवी जीरो का बॉक्स और आगे की गई है डियर सारे ब्रैंडिंग स्मॉल साइज बिक साउंड एंड शीरो म्यूट ब्ल्यूटूट स्पीकर और यहां पे लिखा गया है थ्री वाट पीक आउटपूट जो की मीवी रोम का है फाइब वाट का सो बॉक्स को फ्लिप करते ह बारे में क्रिस्टल क्लियर साउंड के बारे में एंड इसका बहुत अच्छा फीचर है जो कि है ट्रू वायले स्टेरियो याने की अगर आप एक स्पीकर के साउंड से साटिस्फाइन होते हो और आपको गुरुजी का प्यार नहीं मिलता है थो आप दूसरा स्पीकर भी इ अगर आप इसको यूज करोगे सत्ता परसेंट वॉल्यूम पर यह आई-पेक्स-फाइफ स्प्लैश रेजिस्टेंट है और पोर्टेवल है इजी तू कैरी सो चली अब हम इसको खोलते है तो आ गई है वह गड़ी जिसका हम धेर सारे टाइम से इंतजार कर रहे थे तो खुल जा खुल जा तो यहां पर आपको मिलता है यह ग्रीन कलर का काड़ अग्ये अमरिका का ग्रीन काड नहीं है बट यह है हमारा वारेटी कार्ड जो कि हमको बोलता है कि हमें मिलेगी एक साल के रिलाइबल वारेंटी एंड यह है हमारा स्पीकर सो मैं यह पिछले एक हफते से यूज कर रहा हूँ एंड मुझे तो इसका जो रिव्यू है वो काफी अच्छा लगा है तो देखते और भी नीचे क्या है सो यहाँ पर है यह एक यूजबी कीबर यहाँ पर है एक यूजर मैनुवल और यह ब्रैंडिंग कर रहे हैं अपने कुछ प्रोड़क्स के बारे में सो इन सबको साइड में रखते हैं बात करते हैं हम मीवी जीरो के बारे में तो कुछ इस तरीका का दिखता है हमारा मीवी जीरो स्पीकर यहाँ पर वापस की गई है में वी के ब्रैंडिंग सो यहाँ पर पीछे दिया गया है एक सब वूफर और यह बताता है जीरो ब्ल्यूतुथ स्पीकर मॉडल नंबर और बैटरी का पसेटिव अगेरा सो यहाँ पर हमारा स्टार्ट बटन यहाँ पर हमारा प्ले बटन यह हमारा चार्जिंग योएसबी सलोट आड़ एसडी कार्ट सलोट यहाँ पर दी गया है एक छोटा सा एले दी लाइट जो कि हमें बताता है कि हमारा स्पीकर चार्ज हो रहा है यहाँ पे हमारे volume up and down के controls बट मुझे यह speaker में एक सबसे बड़ी जो disappointment लगी या जो एक चीज मिसिंग लगी वह हमारा aux connection तो यहाँ पे हमें कोई भी aux connection नहीं मिलता है which is kind of sad बट यह एक bluetooth speaker ही है यहाँ पे आप अपने aux के साथ इसको connect नहीं कर सकते बट बाकी अगर वैसे देखा जाए तो मेरा speaker के साथ experience काफी अच्छा रहा है क्योंकि मैं इसको एक हफते से use कर रहा हूँ तो because review देने से पहले हमें use करके देख लेना चाहिए अच्छे तरह से उस product को समझना चाहिए तो मुझे यह काफी अच्छा लगा बस मुझे एक problem इसमें आई कि यह speaker का जो color है यह गंदा बहुत जल्दी हो जाता है बट अगर आप इसको carefully use करो तो यह शायद गंदा ना हो यह एक मतलब छोटा सा speaker है तो यह आप इसको कहीं भी carry कर सकते हो अपने back पर बान सकते हो and all so मैंने अभी एक जगे travel किया था सो मैंने वहाँ पे इसको use किया and मेरा experience was pretty good मतलब जब आप इसको play करते हो तो लगता नहीं है कि यह 3 watt का speaker है because इसका sound is too much high so अब हम देखते है इसको play करके तो गाइस यह थे मीवी जीरो के बारे में कुछ डीटेल्स आइंड मुझे एक मीवी जीरो के बारे में कुछ डीटेल्स अब आपको क्या लगता है कि 1000 के price bracket के बीच में यह one of the best speaker बन सकता है so अब आपको क्या लगता है आप comment करके बताओ and this was it for the day अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो like करना है चानल को subscribe नहीं किया हो तो subscribe कर देना and bell वाला icon भी दबा दो ताकि आपको हर वीडियो का notification मिलता रहे so अब आप comment करके बताओ कि आपको यह movie का speaker कैसा लगता है and मिलते अगले वीडियो में तब तक के लिए बाबाए